नमस्कार बच्चों, मेरा नाम है राहुल और आप देख रहे हैं my CBSE class. जो अब वर्कशीट आई है काफ़ी लेट आई और किसी बच्चे ने मुझे इंस्टाग्राम पे ये वर्कशीट की लिंक दी, तो उसको मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ, क्योंकि जो साइट पे लिंक है काफ़ी देर से एक्टिव होती है, तो उस बच्चे को दोबारा से धन्यवाद। तो कार्यपत्रक 77 शुरू करते हैं, 25/1/2021। ठीक है, हम बीमार क्यों होते हैं, ठीक है, लास्ट में फिर क्वेश्चन मार्क यहाँ लगा देते हैं। लो आज मेरा पेन नहीं चल रहा है। उपचार के नियम। जिज्ञासा दीदी, संक्रमण रोग का इलाज कैसे करते हैं? जैसे हम पहले भी पढ़ते हुए आए हैं, हम कई सारी वर्कशीट पढ़ चुके हैं। तो पिछली बार जो हमने वर्कशीट पढ़ी थी 77, तो 77 में हमने देखा था हम बीमार क्यों पड़ते हैं, रोग फैलने के साधन, और वहाँ पे कई प्रकार के रोग थे। तो आज हम पढ़ेंगे संक्रमण रोग का इलाज कैसे किया जाता है। ज्ञान, संचारी रोग, रोगों को संक्रमण रोग भी कहते हैं, जैसे हमने पहली बार भी पढ़ा था। ठीक है, ये देखो ये रहा संक्रमण संचारी रोग के फैलने के साधन। अब उसे रोकने की जांच चल रही है, रोकेंगे किस प्रकार से हम, ठीक है। हाँ, और यह रोगाणुओं से होते हैं। जब भी कोई व्यक्ति इन रोगों से संक्रमित होता है तो उसका शरीर संबंधित संकेत और लक्षण जैसे बुखार, दर्द, सूजन आदि दिखाकर प्रतिक्रिया करता है। डॉक्टर या चिकित्सक, देखो हिंदी में चिकित्सक कहते हैं, रोगी में रोगों के संकेत और लक्षण के आधार पर इलाज करता है। संक्रमण सॉरी संक्रामक रोगों के उपचार के दो उपाय हैं, जिन्हें उपचार के नियम भी कहते हैं। दो ही उपचार है। पहला उपचार है आपका रोग से प्रभाव को कम करना। ठीक है, रोग को उसका जो लक्षण है, जो प्रभाव से थोड़ा सा पहले कम कर देते हैं। और दूसरे जो पॉइंट है रोग के कारण या रोगाणुओं को समाप्त करना। पहले यही होता है, जो भी बुखार होता है वो पहले बुखार को कम किया जाता है, फिर उसको मारने वाले कारकों पर काम किया जाता है। ठीक है, तो उपचार के दो नियम है। पहला है रोग के प्रभाव को कम करना। इसमें क्या होता है आपका, हाँ, रोगी को तुरंत राहत प्रदान करने करने के लिए डॉक्टर बीमार बीमारी के प्रभाव लक्षण जैसे बुखार, दर्द, उल्टी आदि को कम करने के लिए कुछ दवाई देता या लिखता है। इसे लक्षण आधारित उपचार राहत भी कहते हैं। इसके अलावा रोगी को बेड रेस्ट, पूर्ण आराम की सलाह दी जाती है ताकि शरीर ऊर्जा का संरक्षण कर सके, आराम मिले। और आराम मिलने के बाद उसे जब राहत होगी तो उसकी ऊर्जा बचेगी, ऊर्जा बचेगी तो जो उसकी ऊर्जा है रोगाणु से लड़ने में काम आती है। रोग के कारण कारक, रोग के कारण रोगाणु को समाप्त करना। दूसरा जो पॉइंट है कि जिस वजह से ये हो रहा है उसे ही क्यों ना समाप्त कर दिया जाए। यह उपचार का दूसरा उपाय है। रोगी की विभिन्न चिकित्सा रिपोर्ट के आधार पर, बहुत सारी रिपोर्ट्स होती हैं, डॉक्टर उन्हें देखता है और जांच करता है, मतलब कौन से रोगाणु की वजह से हो रहा है। आधार पर डॉक्टर बीमारी के सही कारण और रोगाणु के प्रकार की पुष्टि करता है। इसी प्रकार से कई प्रकार की जांच कराई जाती है, रिपोर्ट जांच कराई जाती है ताकि पता चल सके कि असल में उसकी बीमारी किस वजह से है तथा उस रोगाणु को मरने के लिए दवाई या औषधियाँ देते देता या लिखता है।
देखते हैं ना कौन सी राइटिंग में देते लिखते हैं, एकदम धुआंधार राइटिंग में दिया जाता है और लिखा जाता है, जिससे रोगी पूर्ण ठीक हो जाता है। इस प्रकार की औषधि के प्रकार, पहला है सॉरी एंटीबायोटिक, एंटीबैक्टीरियल औषधि जीवाणु रोगों के उपचार के लिए, एंटीवायरल औषधि विषाणु रोगों के उपचार के लिए, एंटीफंगल औषधि कवक रोगों के उपचार के लिए, एंटी प्रोटोजोअल औषधि प्रोटोजोअल रोगों के उपचार के लिए, कृमिनाशक औषधि परजीवी क्रीम रोगों के उपचार के लिए। जैसे आपने पढ़ा होगा कि अलग-अलग प्रकार के रोग होते हैं तो उसी प्रकार से दिया जाता है। आपने वर्कशीट पचहत्तर, वर्कशीट पचहत्तर में देखी थी ना कि आपके बैक्टीरिया से होने वाले रोग हैं तो इनके लिए इस प्रकार के एंटीबायोटिक, वायरल से होने वाले हैं तो वायरल वाले आपकी जो दिए जाएंगे। तो इसी प्रकार से जांच की जाती है तभी दवाई चलाई जाती है। सर दर्द हर एक वजह से हो तो किस वजह से होता है, तो उसी बैक्टीरिया या वायरस को या प्रोटोजोआ की वजह से ही, तो उसी प्रकार से एंटीबायोटिक दिया जाता है। अगर आपका बैक्टीरियल है तो बैक्टीरियल वाला ही दिया जाएगा एंटीबायोटिक, समझ रहे हो? तो ये बात है। अब यहाँ आते हैं इसके दूसरे पॉइंट में क्या है। अब एंटीबायोटिक या एंटी, एंटीबायोटीरियल औषधि क्या है? अब सीधी सी बात है, एंटी जैसे वायरस होता है आपका एंटीवायरस होता है, वायरस मतलब खराब, एंटीवायरस मतलब उसको ठीक करने के लिए, तो एंटी उसी प्रकार सब समझ सकते हो, उसका उल्टा ही होता है वायरस का। आगे बढ़ते हैं। वह औषधियाँ जिनका उपयोग संक्रमित व्यक्ति में रोग कारक बैक्टीरिया जीवाणु को मारने के लिए किया जाता है उन्हें बैक्टीरियल औषधि कहते हैं, जैसे पेनिसिलिन, और ये याद करना आता है, सबसे पहला भी इसे ही कहा जाता है, ठीक। और इसके बाद है टेट्रासाइक्लिन आदि। ये दो आपके औषधि के नाम है, औषधि के नाम भी बेचारे बच्चों याद कर लेना एक बार। एंटीबायोटिक बैक्टीरिया के जीवन चक्र में जीवाणु जैव रसायन जैव प्रक्रिया को रोकने, आ, रोक देती है, जिसमें बैक्टीरिया मर जाता है। और ये जैव रसायन प्रक्रिया, जैव प्रक्रिया एक रोगाणु के भिन्न होती है, जिसकी वजह से बैक्टीरियल औषधि केवल बैक्टीरिया जनित रोगों में उपयोग होती है, न कि वायरस जनित रोगों में, ठीक है। तो ठीक है, बैक्टीरिया वाले जो चीज़ों को बैक्टीरिया के साथ दिया जाता है और जो आपके, अ, वायरस वाले हो तो वायरस वाले के साथ दिया जाता है। एंटीवायरल औषधि को बनाना बैक्टीरियल वायरल औषधि के बनाने में की अपेक्षा कठिन क्यों है? बहुत रीजन होते हैं, ठीक है। रोगों को समझना, वो किस प्रकार से प्रतिक्रिया करेगा, इस चीज़ को समझना काफ़ी समय लगता है। वायरस में, अ, अपनी जैव रासायनिक प्रणाली बहुत कम होती है। वायरस हमारे, वायरस देख रहे हो, वायरस नहीं लिख रखा, वायरस <laughs> वायरस लिखा, देखो कई बच्चों को कैसे कैसे लिखते हो, देखो ये रहा, इस पिछले वालों में ना वायरस लिखा, वायरस कुछ ज़्यादा हिंदी लिख दी। वायरस हमारे शरीर में प्रवेश करते हैं और अपनी जीवन प्रक्रिया के लिए हमारी मशीनरी का उपयोग करते हैं, इसी वजह से थोड़ा कठिन हो जाता है। इन सम-, अ, सीमाओं के बावजूद अब प्रभावी एंटीवायरल औषधि भी उपलब्ध है। यह तो अब होगी, लेकिन कठिन इसी वजह से होती है आपकी। तो चलिए, बहुत प्यारे बच्चों को इंतजार होगा इसके प्रश्न उत्तर का। तो पहला जो प्रश्न है आपका आता है पाँच नंबर के लिए। <laughs> नहीं नहीं, केबीसी नहीं खेल रहे हैं, आपका चलेगा। रोग का इलाज करने के दो तरीके क्या हैं? जैसा कि ऊपर दिखाई गया था, तो आपके रोग रोगों का इलाज करने के दो तरीके क्या हैं? तो रोगों के इलाज को कम करना पहला है, रोग के रोगाणु को समाप्त करना, ठीक है। अब यहाँ पे आपको दिखाई दिया गया है, कोई दिक्कत की बात नहीं है, यही तो है। अगर आपको इसको डिटेल्स लिखनी है तो इसके अंदर से आप और लिख सकते हैं, ठीक। आगे आते हैं, एंटीबायोटिक किन्हें कहते हैं और यह कैसे काम करता है, ठीक है। एंटीबायोटिक यही है, ये भी आपका यहीं से लिखा गया है, ठीक है। तो लिखेंगे प्रश्न नंबर दो, एंटीबायोटिक किन्हें कहते हैं और यह कैसे काम करते हैं। एंटीबायोटिक्स औषधि जिनका उपयोग संक्रमित रोगों में व्यक्ति में रोग कारकों को मारने के लिए किया जाता है, एंटीबायोटिक्स कहते हैं, जैसे पेनिसिलिन। अगर आपको और लिखना है तो और लिख सकते हैं। और इसका काम क्या है, कैसे काम करता है? एंटीबायोटिक्स बैक्टीरिया के जीवन चक्र में जरूरी कोशिका भित्ति, ये मैंने आपके सपोर्ट मटेरियल से लिया गया है, ठीक है। मेन यही है, तो कोशिका भित्ति के बनने की प्रक्रिया को रोक देता है तथा जीवाणु को मार देता है, ठीक है, इस प्रकार से। आगे आएंगे प्रश्न नंबर तीन की तरफ। तीन क्या है? एंटीवायरल दवाओं का उत्पादन बैक्टीरियल दवाओं के उत्पादन से कठिन क्यों है? तो अब देखो यहीं पे लिखा है एंटी औषधि को बनाने बैक्टीरियल औषधि बनाने की अपेक्षा कठिन क्यों है, तो यही दोनों पॉइंट लिखे गए हैं, तो यहीं से दोनों पॉइंट आपको लिख देना है इस प्रकार से। वायरस में अपने जैव रसायन प्रणाली बहुत कम है, होती है। और दूसरा पॉइंट है, वायरस हमारे शरीर में प्रवेश करते हैं और अपनी जीवन प्रक्रिया के लिए हमारी मशीनरी का उपयोग करते हैं, इसी वजह से, ठीक है। यहाँ पे अगर आपको तीसरा पॉइंट लिखना है तो पॉइंट नंबर वन टू यहाँ से तीसरा भी लिख सकते हैं। प्रश्न नंबर चार, संचारी रोग क्या होते हैं? आ, ऐसे किन्हीं तीन रोगों के नाम लिखिए, ठीक है। तो ये रहा प्रश्न नंबर चार, संचारी रोग क्या होते हैं, ऐसे तीन रोगों के नाम लिखिए। तो चार चौथे का उत्तर है, संचारी रोग उन बीमारियों को कहते हैं जो सूक्ष्म जीवों के माध्यम से एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैलते हैं। ये हवा, पानी, भोजन से फैलते हैं, ठीक है, जैसे सर्दी, खांसी, निमोनिया आदि। और भी आप लिख सकते हैं, ठीक है। उम्मीद है चीज़ें आपको समझ में आई होगी। My CBSE Class की इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।